नमस्कार, आप देख रहे हैं MSS न्यूज, मैं हूं आपके साथ विष्णु राठौर। चलिए देखते हैं सबसे पहले सबकी खबर। जनपद कन्नौज की बड़ी खबर, योगी की Kannauj Police ने कवरेज करने के दौरान पत्रकार के साथ की अभद्रता। जनपद कन्नौज की कोतवाली छिबरामऊ का मामला। कवरेज के दौरान कोतवाल आलोक राय ने पत्रकार के मोबाइल पर हाथ मारा। सिकंदरपुर क्षेत्र के पूर्व सपा विधायक के भांजे का किसी से पैसे को लेकर विवाद हुआ था। विधायक के भांजे ने पीड़ित पर तानी पिस्तौल। पीड़ित ने शिकायत पर आरोपी विधायक के भांजे को पकड़कर लाई पुलिस। विधायक के भांजे को कोतवाल आलोक राय ने बैठने के लिए दी कुर्सी। योगी सरकार के आदेशों का Kannauj Police पर नहीं हो रहा कोई भी असर, थम नहीं रहा है पत्रकारों के साथ घटनाओं का सिलसिला।
नहीं कर रहे ना, नहीं कर रहे, नहीं, अरे नहीं कर रहे, नहीं कर रहे, अरे नहीं कर रहे सर, है जब हम कर नहीं कर रहे सर, भरोसा हमने मना कर दिया था, हमने मना कर दिया था उसको।
वो कर वो कर रहा था उसका चेला लगा दिए थे रिकॉर्डिंग करने के लिए। बता रहे तुम
आप फालतू मत करो ये, ठीक है?
ये पत्नी वाला आया था, उससे क्या
वो था इसको वो
है कि क्या कह रहा है, क्या कह रहा है वो?
है बैठा है, कुछ नहीं कह रहा है वो, कहता है
वो पत्नी क्या कह रही है?
पत्नी तो ले जाना चाह रही है अपना।
हाँ,
थोड़ी देर में आएंगे खुद लेके, फिर आ जाए वो।
पत्नी अभी आ रही है।
हो तो गया साहब, चौदह बारह चौदह पंद्रह मुलजिम हो गए।
जबकि हमने करा नहीं था रिकॉर्डिंग। हाँ आप रिकॉर्डिंग कर रहे थे
तुम्हारे।
तुम नहीं, तुमने उसको लगा दिया था साइड वाले को अपने।
हाँ
नहीं नहीं, वो उसने पूछा भी नहीं, वो अभी नया है ना, इसलिए अभी नया है सर।
हमने तो कल वाला भी मामला है, हमने इसीलिए चलाया नहीं कल।
नया।
क्या हुआ था आपके साथ, क्या हुआ था?
मेरा नाम हरिओम शर्मा है, मैं यूपीटीवी न्यूज़ से हूँ। तो हमारे ग्रुप में सूचना आई थी कि सिकंदरपुर में अरविंद विधायक, पूर्व अरविंद विधायक, उनके भांजे ने, तो हमारे वहाँ जानने वाले हैं, उन्होंने हमें सूचना दी कि एक जो गुप्ता लोग हैं उनके पैसे का लेन देन था, तो उनके ऊपर पिस्टल लगा दी उन्होंने। तो उसी की सूचना के लिए हमारे पास हमारे विवेक दीक्षित गुरु जी का फ़ोन आया था। उन्होंने कहा कि हरिओम देखो ऐसा ऐसा केस हो गया, जाकर देखो क्या बात है। तो मैं थाने गया था वहाँ पे, तो थाने में उसी को कवरेज कर रहा था मैं। उसी कवरेज करने के दौरान में हमारे एक साथी और थे, तो पहले हम जब वीडियो बना रहे थे तो उन्होंने तो आए सिपाही ने उन्हें पहले मेरे को भड़काया, गाली फाली दी और उसके बाद मेरा फ़ोन छीन लिया कि तू वीडियो बनाता है, तू ज़्यादा बड़ा वो है, तो मतलब काफ़ी उल्टे सीधे शब्द कहे, तो जिसकी वजह से मैं डर के फिर भाग गया यहाँ से। फिर मैंने सोचा कहीं कुछ हो ना जाए, तो इसलिए बाहर निकल गया। लेकिन जैसे ही मैं आया थोड़ी देर में तुरंत हमारे साथी का भी फ़ोन छीन लिया वो आज सब व्यवहार करे। और जो लड़का बैठा हुआ था, जो लड़का जो मुलजिम था, उसको बाकायदा एकदम इतना सम्मान दिया जा रहा है जैसे कि उसका दामाद हो। और दूसरे पक्ष के लोग, जो दूसरे पक्ष का है, वो बेचारा ऐसे पड़ा है जैसे वही मुलजिम हो।
आपके साथ क्या मामला हुआ है?
एक सिकंदरपुर में मामला हुआ था, विधायक हैं सपा के, उनके भांजे ने पैसे को लेन देन लेके एक लोगों को पिस्टल लगा दी थी। उसी के लेकर थाने में मैं कवरेज करने के लिए गया था। मुझे जानकारी हुई, मैं थाने में कवरेज करने गया, तभी वहीं मैंने देखा कि विधायक का भांजा कुर्सी पर बैठा हुआ है और सारे लोग जितने मुलजिम हैं और आरोपी हैं सारे सारे अंदर कमरे में और बैरिंग बनी हुई है उसमें ज़मीन में बैठे हुए हैं। उसी के लोगों मैं कवरेज भी कर रहा था और वहाँ पर कोतवाल है, समझौता को लेकर दबाव भी बना रहा था। देखा मैंने, कोई मैं कवरेज कर रहा था। कवरेज करने के दौरान कोतवाल ने मुझे बुलाया और कि तू वीडियो बना रहा है, कैमरा चला रहा है। मैं नहीं सर, कैमरा नहीं चला रहा हूँ। उसी के लिए कोतवाल ने मेरे साथ तमाम उल्टी सीधी भद्दी भद्दी बातें कही, अपशब्द भी बोले और मेरा मोबाइल भी छीन लिया। मैंने कि सर नहीं सर, मैं वीडियो नहीं बना रहा था। मेरे साथ तमाम बदतमीजी की है।